वेलकम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। इस सेशन का टॉपिक है ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट्स। आज के सेशन के ऑब्जेक्टिव जान लेते हैं। After this lesson student will be able to describe the absorption of water in plants, explain how the structure of plant permits the movement of water, food and gas. इस सेशन में हम पढ़ेंगे कि किस तरह से ट्रांसपोर्टेशन होती है प्लांट्स के अंदर। हमने पिछले सेशंस के अंदर पढ़ा है कि ट्रांसपोर्टेशन ह्यूमंस के अंदर किस तरह से होती है या एनिमल्स के अंदर, लेकिन इस सेशन के अंदर हम पढ़ेंगे कि प्लांट्स के अंदर ट्रांसपोर्टेशन की कैसे होती है, किस तरह से प्लांट के अंदर ट्रांसपोर्टेशन होती है वाटर, फूड और गैसेस की। तो सवाल ये आता है कि क्या सचमुच प्लांट्स में ट्रांसपोर्टेशन होती है? भाई होती है। हम पानी डालते हैं प्लांट्स के अंदर नीचे रूट्स की तरफ, फिर पानी हर एक प्लांट के पार्ट तक पहुंचता है, तो वो किसी न किसी ज़रिए से या किसी न किसी रास्ते से ही पहुंच रहा होगा। तो प्लांट्स में अगर देखा जाए तो मेजर दो प्रोसेसेस होते हैं, फोटोसिंथेसिस एंड रेस्पिरेशन। तो आज हम इस सेशन में देखेंगे कि ये प्रोसेसेस क्या होते हैं और किस तरह से अंजाम दिए जाते हैं। तो कुछ प्लांट्स हमने देखा है कि छोटे होते हैं, कुछ प्लांट्स बड़े होते हैं, कुछ प्लांट्स जो है ना वो फैले हुए होते हैं। तो हर एक प्लांट के अंदर हर एक पार्ट तक फूड, वाटर, गैसेस सब चीज़ें पहुंच रही है। ये काम हो कैसे रहा है? तो प्लांट के अंदर बेसिकली दो मेजर ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम के ज़रिए होते हैं, एक होता है जाइलम, एक होता है फ्लोएम। अच्छा, जाइलम का काम वाटर ट्रांसपोर्टेशन के मुतल्लिक होता है और फ्लोएम का काम शुगर मटेरियल्स या फूड जिसको हम कहते हैं वो ट्रांसपोर्ट करता है। दोनों रूट से और शूट से जुड़े हुए होते हैं। जैसे जाइलम और फ्लोएम स्टार्ट होते हैं रूट से और पूरे प्लांट के जो दरख्त का तना होता है, हमने तना देखा है दरख्त का, तो वो तना, तने के अंदर जो है ना या स्टेम के अंदर ये दोनों पाए जाते हैं और फिर पूरे लीव्स, ब्रांचेस, फ्रूट्स, फ्लावर्स सब तक फूड और वाटर पहुंच रहा होता है। फोटोसिंथेसिस लीव्स के अंदर होता है, इसीलिए हम जो है ना वो लीव्स को एक तरह से समझ लीजिए कि प्लांट्स का पावर हाउस होता है। अच्छा, बॉडी के अंदर, ह्यूमन बॉडी के अंदर ब्लड पंप होता है या चीज़ें पंप होती है, लेकिन प्लांट्स के अंदर पंप नहीं होती। प्लांट्स के अंदर कोई दूसरी फंक्शनिंग हो रही होती है जिसकी वजह से ये ट्रांसपोर्टेशन आती है। तो आए देखते हैं कि कौन सी ऐसी फंक्शनिंग है जो उस प्लांट को फूड और वाटर एक एक पार्ट को प्लांट के फराहम करती है। स्टूडेंट्स, ट्रांसपोर्टेशन के अंदर जो सबसे पहला स्टेप होता है या सबसे पहला जो ऑर्गन इन्वॉल्व होता है वो होता है रूट्स।
तो सबसे पहले जो ट्रांसपोर्टेशन का आगाज़ होता है वो होता है absorption of water in plants through roots, यानी रूट्स के ज़रिए वाटर का एब्जॉर्प्शन होना प्लांट के अंदर। हम पानी डालते हैं, ज़मीन में पानी डालते हैं, हम प्लांट्स के अंदर पानी नहीं डालते, हम ज़मीन पे पानी डालते हैं। जिस ज़मीन के अंदर उनकी जड़ें धसी हुई होती हैं उस ज़मीन में हम पानी डालते हैं। अच्छा, मज़े की बात ये आती है कि वो पानी ज़मीन से ऊपर तक पहुंचाना एक चैलेंजिंग टास्क है, क्योंकि ग्रेविटी हर एक चीज़ को नीचे की तरफ खींच रही है। अब एक किसी ना किसी फोर्स के ज़रिए उस पानी को नीचे से ऊपर की तरफ पहुंचाना है ताकि लीव्स तक पहुंचे, ब्रांचेस तक पहुंचे और दूसरे जो पार्ट्स है प्लांट के वहाँ तक पहुंचे। तो मैंने आपको अभी बताया कि ये काम जाइलम करता है। अच्छा, रूट के अंदर पानी एब्जॉर्ब कैसे होता है पहले ये देखते हैं। तो होता क्या है कि एक प्रोसेस होता है ऑस्मोसिस, जिसे हम क्या कहते हैं ऑस्मोसिस। एक प्रोसीजर का नाम होता है ऑस्मोसिस। शायद आपने ये वर्ड पहले भी सुना हो, नहीं सुना तो मैं बता देता हूँ कि ऑस्मोसिस हम उस प्रोसेस को कहते हैं जहाँ पानी या कोई भी लिक्विड हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ जा रहा होता है। इसकी एक छोटी सी मिसाल लेते हैं। अगर हम पानी कहीं भी ज़मीन पर या किसी भी जगह पर फेंकते हैं तो पानी उस जगह पर टिका नहीं रहता, बल्कि दूसरी जगह फैल रहा होता है। ये पानी की एक समझ लीजिए खुसूसियत कह लें लिक्विड की, या फीचर कह लें कि ये हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ जाता है। आप एक फोम लें, आप एक फोम को पानी के अंदर रखें तो वो थोड़ी देर में वो फोम जो है ना वो भारी हो जाएगा, पानी से भर जाएगा। वो कैसे पॉसिबल हुआ? ऑस्मोसिस की वजह से। क्यों? पानी ज़्यादा था तो हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ गया। तो होता क्या है कि रूट हेयर्स जो ये देखें, अगर ये आपको विजिबल है तो ये जो रूट है, ये तस्वीर जो बनी हुई है रूट की बनी हुई है, जड़ों की बनी हुई है, इसके अंदर ये रूट हेयर मौजूद है। अब ये रूट हेयर इतने बारीक होते हैं, हमारे जो अपने बाल हैं ये उतने बारीक होते हैं कि ये पानी को जब्त कर लेते हैं कतरा कतरा करके। तो अगर यहाँ पानी मौजूद है तो ये पानी को ये रूट हेयर क्या करेंगे, जज्ब करेंगे। जज्ब करने की वजह से ये पानी क्या हो जाएगा, बाहर ज़मीन या मिट्टी से रूट्स के अंदर चले जाएगा। पानी रूट्स के अंदर पहुंचेगा, फिर ये ऊपर की तरफ पानी को पुल करेंगे और ऊपर की तरफ पानी जाएगा। तो अब हमारा पानी जो है ना वो ज़मीन से रूट्स के अंदर आ गया। अच्छा, सिर्फ पानी नहीं आता, मिनरल्स भी आते हैं साथ साथ रूट्स के ज़रिए मिनरल्स, क्योंकि प्लांट जो है ना एक ख़ास किस्म की मिट्टी के अंदर, सॉइल के अंदर जो है ना लगाया जाता है। हर मिट्टी में प्लांट नहीं लगता, उस मिट्टी में खाद, उन खाद जो हम डालते हैं मिनरल्स कहा जाता है उन्हें, जिसके अंदर मिनरल्स मौजूद हो उसी खाद के अंदर या उसी मिट्टी के अंदर जो है ना वो प्लांट उगता है और प्लांट लगाया जाता है। हर मिट्टी के अंदर या हर ज़मीन के ऊपर प्लांट को नहीं लगाया जाता। तो वो जो मिनरल्स होते हैं क्योंकि वो वाटर में डिज़ोल्व हो जाते हैं, तो उस के ज़रिए, वाटर के ज़रिए ये मिनरल्स जो है ना वो प्लांट के अंदर जा रहा है। तो हमारी, हमारे पास अब तक रूट जो है ना वो इन्वॉल्वमेंट कर चुका है अपनी ट्रांसपोर्टेशन के अंदर। तो पानी या मिनरल्स रूट के अंदर चले गए। अब रूट से ये जाएंगे स्टेम के अंदर। अब ये किस तरह से जाएंगे, कौन सा प्रोसीजर होगा वो देखते हैं। पानी को रूट में आने के लिए ऑस्मोसिस का प्रोसेस चाहिए। अब रूट से पानी आगे किस प्रोसेस के ज़रिए जाएगा वो हम देखते हैं। स्टूडेंट्स, वाटर की अब तक की जो, अब तक का जो वाटर का सफ़र है वो ज़मीन से रूट्स तक पहुंच चुका है वाटर। अब रूट्स एक तरह की फोर्स जनरेट करते हैं जिसकी वजह से पानी ज़मीन से ऊपर पूरे प्लांट की तरफ जाता है। उन दो फोर्सेस का नाम है रूट प्रेशर, एक आता है transpiration pull. Root pressure root generate करता है, ट्रांसपायरेशन पुल जो है ना वो लीव्स की वजह से जनरेट होता है। इन दो फोर्सेस के बारे में जानने से पहले हम समझते हैं कि कौन सा रास्ता पानी अख्तियार करता है ऊपर जाने के लिए। फोर्स तो उसे खींचती है ना, लेकिन किसी ना किसी रास्ते की, किसी ना किसी मीडियम की तो ज़रूरत उसे है। तो रूट से जो रास्ता ऊपर की तरफ जा रहा होता है वो जा रहा होता है जाइलम। जाइलम का ज़रा स्ट्रक्चर समझते हैं। जाइलम जो है ट्यूब्स की तरह होता है। ये देखें, ये ट्यूब्स की तरह जाइलम जो है ना वो एक तरह से यहाँ से ये पानी ऊपर की तरफ जा रहा है। तो जाइलम मैंने कहा कि ट्यूब्स की तरह होता है कि जिससे पानी ज़मीन से रूट्स में गया, रूट से फिर ये ऊपर की तरफ। साइंटिस्ट के लिए अब तक समझना ये मुश्किल होता जा रहा है कि एक्चुअल में मैकेनिज़्म क्या है, लेकिन जितनी मालूमात हम अब तक निकाल सके हैं प्लांट के इस ट्रांसपोर्टेशन के प्रोसेस से, तो वो ये दो फोर्सेस की इन्वॉल्वमेंट होती है। अच्छा, एक तीसरा प्रोसीजर भी मौजूद होता है जिसे हम कहते हैं डिफ्यूजन। ये भी समझते हैं क्या होता है। तो जाइलम से पानी जाता है ऊपर की तरफ और पूरे प्लांट्स में फैल जाता है। अच्छा, डिफ्यूजन और ऑस्मोसिस तकरीबन एक ही तरह के प्रोसेस होते हैं जिसमें पानी हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ जा रहा होता है। इसकी एक मिसाल एक और लेते हैं, जैसे मैंने आपको पहले एक मिसाल दी, एक मिसाल और लेते हैं कि आप पानी का बाउल लें, उसके अंदर एक इंक का ड्रॉप डालें। आप देखिए कि आहिस्ता आहिस्ता इंक का ड्रॉप फैलना शुरू हो जाएगा। वो फैलता है किस प्रोसीजर से? डिफ्यूजन की प्रोसीजर से। डिफ्यूजन का मतलब होता है लिक्विड का हायर कंसंट्रेशन से, यानी जहाँ ज़्यादा है टूवर्ड्स the lower concentration, यानी जहाँ कम है। तो पानी भाई रूट्स में आ गया, रूट्स से जाइलम के ज़रिए ऊपर की तरफ जा रहा है। जाइलम में कौन सी फोर्स लग रही है? जाइलम में लग रही है डिफ्यूजन।
और ट्रांसपायरेशनल पुल जिसकी वजह से पानी ऊपर की तरफ जा रहा है और लीव्स तक पहुंच रहा है, ब्रांचेस तक पहुंच रहा है, दूसरी जगहों तक पहुंच रहा है। अच्छा, खाली इसके अंदर पानी नहीं है, साथ-साथ फूड भी मौजूद है, साथ-साथ गैसेस भी हैं। पानी के लिए जाइलम है, फूड के लिए मैंने बताया आपको फ्लोएम है, और शुगर सब्सटेंसेस और जो भी तमाम दूसरी चीज़ें सॉलिड मटेरियल उसके लिए फ्लोएम मौजूद है। अच्छा, मज़ीद एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर हो गया, मूवमेंट ऑफ वाटर हो गया, रूट प्रेशर मैंने आपको समझा दिया। अच्छा, अब ज़रा समझते हैं कि जो ट्रांसपायरेशनल पुल है तो इसमें ट्रांसपायरेशन होता क्या है। देखिए, ट्रांसपायरेशन एक ऐसा प्रोसेस है जो लीव अंजाम देते हैं। होता क्या है कि लीव्स के अंदर है ना, अगर मैं यहाँ लीव ड्रॉ करता हूँ एक, ये मैंने लीव ड्रॉ करा है, तो लीव है ना ये, हम्म, तो मैं उम्मीद करता हूँ ये आपको दिख रहा होगा। तो ये लीव के अंदर जो है ना वो छोटे से जो है ना वो होल्स बने हुए होते हैं, होल बने हुए होते हैं, इसे हम स्टोमेटा कहते हैं। अभी स्टोमेटा क्या होता है, एक छोटी सी लीव्स के अंदर ओपनिंग होती है जिससे हव-, आ, पानी का एक्स्ट्रा पानी का बाहर जाना, हवा का अंदर आना, ये तमाम चीज़ें शामिल होती हैं। बेसिकली ये जो ओपनिंग है इसको हम गार्ड सेल्स कहते हैं, जिसकी वजह से ये गार्ड सेल्स ओपन और क्लोज होते हैं, तो स्टोमेटा के अंदर कुछ सामान आता है या हवा या पानी की दाखिला होता है या बॉडी से पानी बाहर, प्लांट की बॉडी से पानी बाहर जाता है। तो ये प्लांट के अंदर जब लीफ स्टोमेटा की ओपनिंग होती है तो होता है क्या कि स्टोमेटा के ज़रिए एक्स्ट्रा वाटर एवापोरेट होता है। ट्रांसपायरेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर एक्स्ट्रा वाटर जो है ना वो एक्स्ट्रा वाटर कह लें या वाटर की एवापोरेशन होती है थ्रू स्टोमेटा इन लीफ। क्या होता है, वाटर की एवापोरेशन होती है through stomata in leaf. Leaf के अंदर वाटर की जो है ना, we leaves के ज़रिए, स्टोमेटा के ज़रिए वाटर की क्या होती है, एवापोरेशन होती है। अच्छा, ट्रांसपायरेशनल पुल की तरफ हम जा रहे हैं। अब जब ये एवापोरेशन हो जाती है तो इसका मतलब लीफ के अंदर जो वाटर की तादाद है वो हो गई कम। अब जब कम हो गई तो इसका मतलब from higher concentration to lower concentration, यानी पानी जो जाइलम है या दूसरी जगहों पर पानी ज़्यादा हो गया एयर्स कंपेयर टू लीफ, तो पानी फिर एक पुल क्रिएट करता है, एक, ये एक फोर्स जनरेट करती है ये प्रोसेस, जिसे हम ट्रांसपायरेशनल पुल का नाम देते हैं, जो पानी को जाइलम के ज़रिए रूट से लीफ तक लेकर आती है। इसकी मज़ीद डिटेल्स मैं अभी तक साइंटिस्ट को कुछ जान नहीं पाया, कुछ समझ नहीं पाया, लेकिन अब तक जो साइंटिस्ट जान पाए वो यही है कि ये ट्रांसपायरेशनल पुल डिफ्यूजन और रूट प्रेशर के ज़रिए पानी और दूसरे सॉलिड सब्सटेंसेस का पानी प्लांट की बॉडी के अंदर ट्रांसपोर्टेशन होता है। तो एक जल्दी से क्विक रिव्यू लेते हैं और देखते हैं कि आज हमने क्या-क्या सीखा। और तो हमने सीखा कि भाई ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट्स किस तरह से होती है। ट्रांसपोर्टेशन स्टार्ट होती है हमारी रूट्स से, पानी या मिनरल्स रूट्स के ज़रिए जाइलम में, फ्लोएम में आते हैं। रूट्स के अंदर क्या मौजूद होते हैं? रूट हेयर होते हैं जो बहुत बारीक होते हैं और बहुत ज़्यादा तादाद में होते हैं। अब ज़्यादा तादाद में होने की वजह से क्या करते हैं, ये डिफ्यूजन या ऑस्मोसिस एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसके ज़रिए ये पानी और मिनरल्स को अपनी तरफ खींच लेते हैं। ये कौन से प्रोसेस होते हैं? जिसके अंदर पानी या कोई भी मटेरियल हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ चले जाता है। रूट हेयर से रूट में आ गए, फिर जाइलम के ज़रिए पूरे प्लांट के अंदर, जाइलम और फ्लोएम के ज़रिए पूरे प्लांट के अंदर जा रहे हैं। अच्छा, जाइलम और फ्लोएम में दो फोर्सेस का कौन सा दखल है? एक है डिफ्यूजन, एक ट्रांसपायरेशनल पुल। ट्रांसपायरेशनल पुल किसकी वजह से होता है? ट्रांसपायरेशनल पुल होता है लीफ की वजह से। क्यों भाई? क्योंकि लीफ के अंदर क्या मौजूद है? स्टोमेटा, जो ट्रांसपायरेशन करता है। ट्रांसपायरेशन क्या होता है? ट्रांसपायरेशन एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसके अंदर बॉडी से प्लांट की एक्स्ट्रा वाटर एवापोरेट हो जाता है। एक्स्ट्रा वाटर एवापोरेट हो गया, ट्रांसपायरेशन हो गया। अब ट्रांसपायरेशन होने की वजह से वाटर लेवल लीफ के अंदर गिर जाता है। तो फिर कौन सा प्रोसेस होता है? डिफ्यूजन। क्यों डिफ्यूजन होता है? क्योंकि डिफ्यूजन हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ लेकर जा रहा है, पानी को हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ लेकर जा रहा है। तो लीफ में जब वाटर लेवल गिर गया तो पानी कहाँ जाएगा? जाइलम से, फ्लोएम से, हायर कंसंट्रेशन से लीफ के अंदर जाएगा लोअर कंसंट्रेशन, जहाँ लीफ फोटोसिंथेसिस और रेस्पिरेशन जैसे प्रोसेसेस अंजाम देगा। फोटोसिंथेसिस में हम कहते हैं कि ये प्लांट का जो है ना वो फूड मेकिंग प्रोसेस है, यानी खाना बनाने का प्रोसेस है। अब खाना बनाने का मतलब ये नहीं है जैसे हम किचन में जाते हैं खाना बनाते हैं, ये वो वाला नहीं, ये बॉडी के अंदर एनर्जी फॉर्म का, बॉडी के अंदर जो है ना वो उसका खाना बनता है, यानी उसका फूड फॉर्म होता है। रेस्पिरेशन एनर्जी फॉर्मेशन के प्रोसेस को कहते हैं, जिसके अंदर, अ, रेस्पिरेशन के लिए गैसेस इस्तेमाल होती है, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, जैसे ऑक्सीजन, और फोटोसिंथेसिस के लिए कार्बन डाइऑक्साइड। तो स्टूडेंट्स, फिर उसके बाद डिफ्यूजन और ट्रांसपायरेशन पुल हो गया, लीफ के अंदर पहुंच गया, खाना पक गया, प्लांट की एनर्जी बन गई, और इस एनर्जी के ज़रिए प्लांट ने तमाम अपने प्रोसेसेस अंजाम दिए। किसी भी लिविंग बॉडी को अपने तमाम प्रोसेसेस अंजाम देने के लिए एनर्जी की ज़रूरत होती है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आज के सेशन में आपने बहुत कुछ सीखा होगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अगले सेशन में आपसे मुलाकात होगी। खुदा हाफ़िज़।